कि दुर्बल रहना अपराध है हम अगर दुर्बल है असंगठित है तो उसका मतलब हम अत्याचार को निमंतरन दे रहें और इसलिए जहां कहीं भी हम है वहां संगठित रहना योगदाम देने वाले बढ़ना परंतु इसका अर्थत दुर्बल रहना नहीं अशक्ता रहना नहीं बली किसकी देनी यज्ञ में क्या गोड़े की नहीं वो तो लात मारेगा हाथी नहीं बहुत बड़ा है शेर नहीं बाबा वो तो बिलकुल नहीं तिर किसको तो बकरे को का कुछ नहीं कर सकते। कि इस विजया दश्मी को यहने आज के दिन अपने कार्य के सव्वे वर्ष में संगपदार्पन कर रहा है। इसलिए शायत आज की उत्षो को देखने के लिए समय से पहले ही परजन्य राज भी उपस्तित हो गए और इसलिए स्वहिंशोकों को थोड़ी जेर खड़ा रहना पड़ा विछेश महत्वका वर्ष इसलिए भी है पिछले वर्ष इसी परवपर हमने महारानी दुर्गावती जी का स्वरण किया था उनकी गुणों के लिए ऐसा ही दूसरा एक सक्षरित्र पुन्यश्लोक अहिल्यवाई होलकर उनकी ये 320 जन्म जैन्ती चल रही है एक उत प्रणानीती के कोशल का परीचे देती है अपने राज्यों को समालती ही है परंतु अखिल भारतिया दुर्ष्टी होने के कारण सारे देश में धर्म संस्कृती का उत्थान हो इस दुर्ष्टी से जगा-जगा मंदर बनवाती है घाट बनवाती है धर्मशालाओं का पुन न करते हुए और एक आदर्श उपस्थित करती है राज्यकर्ता का भी और भारतिय नारी के करतुर्ट्व का एक फिर प्रतिक ऐसा उनके जीवन के मिमित्ता हमारे सामने खड़ा होता है उनका हम स्मरन करते हैं ऐसे ही स्वामी महर्षित दयानंद सरस्वती का दोसवा जन्म जहनती का वर्ष चल रहा है हम जानते हैं कि लंबी गुलामी के बाद भारत का जो पुनुर्थान शुरू हुआ उस पुनुर्थान के पीछे जो शक्तिया थी उनमें से एक स्वामी दयानंद सरस्वती है लोगों में सही धर्म क्या है उसका सत्य प्रकाश उनके बुद्ध में जाए अपने मूल को समझ कर काल सुसंगत धर्म का आचरण वो करें और अपने लिए स्वतंद्रता प्राप्त कर लिए इसलिए जनों की जागुरूती का एक महा प्रयास उन्होंने किया उसकी प्रेणा में से आगे चलके भारत के जीवन के सभी क्षेत्रों में कई प्र में चारित्री चाहिए अभी अध्यक्षा महोदाई जी ने जिस दैवी गुनसंपत का उल्ले किया अभयम सत्व संशद्धी वही है व्यक्तिकत और सामाजीक चारित्री राष्ट्री चारित्री जिनके बल्बूते देश बड़ा होता है पाबना में आज के बंगला जेश म उस समय के पूरो बंगाल में जनमें श्रीश्री अनुकूल चनर्ठाकूर होमियोपाथी के डॉक्टर थे अध्यात्मिक साधक थे उनके माता से ही उनको दीख्षा मिली थी तो उनके व्यक्तित्व से आकर शितोकर लोग उनको आकर मिलते थे अपनी व्यक्तिकत कठिनाइय बताते थे उनके अहल पर उनसे चर्चा होती थी इसी का अगे एक सत्संग आंदोलन बन गया और 1925 में उस आंदोलन का भी विदिवत पंजीयन हुआ उस आंदोलन का मुख्याले आजकल द्योगर में हैं उनकी भी शताब दी इस वर्ष 25 वा 1925 में चली और हम जानते हैं प्रेशी वर्चस्व के विरुद्ध शोषण के विरुद्ध वनवासी समाज में आधिवासी समाज में बहुत जागृती जुनोंने की केवल भाषण डेकर नहीं अपने जीवन को यद्य में अरपन कर दिया और ऐसा उपधेश दिया और ऐसा आचरन हमारे सामने रखा कि ह हमारे जनजातिय बंधूओं के अस्विता को अस्थित्व को स्वतंद्र भारत में सशक्तों होकर अपने योगदान करने को एक पुष्ट वैचारिक और व्यावाहरिक आधार उसके कारण प्राप्त हुआ उनका भी डेड़्स हुआ जन्मजेंति का वर्ष चल रहा है इस जरने का कारण ऐसा है कि यह लोग हमारे सामने मुर्तिमंत उधारने जैसा हमको होना चाहिए व्यत्किगत और राष्ट्रिये चारित्रे इन्होंने जो किया उसकाम को लाव हो रहा है यह बात अलग है परंतु वो लोग कैसे थे अलग-अलग समय में अलग-अलग उन्होंने काम किया परंतु सबकी समान बाते कुछ थी इन सब लोगोंने प्रामानिक्ता से निश्वार्थ बुद्धी से देश हित्मे समाज हित्मे सौंस्कृति और धर्मके हित्में ही काम किया अपने लिए कुछ नहीं रखा निश्पृता उनका गुण था और निर्भ उपस्थित हुआ तो पुरे जोर से संगर्श किया उसमें आवश्चक जो कठोर्ता आवश्चक है उस कठोर्ता का भी वरण किया लेकिन ऐसा होने के बाद भी वो किसी के द्वेश्टा नहीं बने उन्होंने अपने मन में किसी के प्रति कोई शत्रुता नहीं रखी सबके प्रति निर्वेर भाव से अपना करतव वो करते थे और इसलिए उज्वल शील संपन्न उनका यह जीवन सज्जनों के लिए आधार बना दुर्जनों को उनके करत्रुत्व की धाक बनी इस प्रकार की समाज में शक्ति जब खड़ी हो जाती है तब फिर समाज का उत्थान होता है देश का उत्थान होता है बाकी सब सायक बनता है ऐसे व्यक्तिकत और राष्ट्रिय चरित्र की आवश्चकता आज की परिस्थिती हमको बार बार बता रही है यह आवश्चक है औ और उसके आदर्श यह जीवन है क्योंकि परिस्थिति हमेशा चुनोतियां तो रहती ही है अच्छा भी रहता है कि दुनिया की हो देश की परिस्थिति हो अभी वहिद्ञानिक प्रगदिका वरणन करते समय आपने बताया भविश्य के लिए तयार होना है और भविश्य इस तकनीकी के कारण कई प्रकार की नई सुविधाय लेकर आया है तो मनुष्य जीवन भवतिक दुरुष्टि से पहले से सुखी है परंतो हम देखते हैं कि इतने प्रगत सुखी मानव समाज में अपने स्वार्था और अहनकार के कारण कैसे कैसे संगर्ष चलते है इस्राइल के साथ हमास का जो युद्ध छिडा वो अब कितना व्यापक होगा और उसकी आग में कौन-कौन जुलसेंगे और दुनिया पर इस बढ़ रहा है टिकनोलोजी के खेत्र में शिक्षा के खेत्र में अतिति महदय ने वरनंग कर दिया है बहुत नपे तुले शब्दों में पूरा चित्र आपके सामने आया है ऐसे सब खेत्रों में भारत आगे बढ़ रहा है समाज की समझदारी भी धीरे-धीरे बन रही है उसके परणाम स्वरुफ हम ऐसा देखते हैं कि जम्मु कश्मिर के चुनाव भी शांती पूरुन ढंग से संपन्न हो गया है इसका ही परणाम हम देखते हैं सारे दुनिया में भारत की साख बढ़ी है प्रतिक्ष्टा बढ़ी है वसुधहिव कुटुम्बकम का हमारा से उसको विदुनिया स्विकार कर रही है उख पर्यावण के बारे में हमारी अपनी जो मिश्टी है वह अज सारी दुनिया में स्विक्यारी है भारत की प्रतिष्ठा दियेे बारत का सामरीक बल बना है कि कई मामलों में देश आगे जा रहा है और आगे ले जाएना क्या प्रयास शासन के द्वारा प्रशासन के द्वारा देश के युवकों के द्वारा वहिद्यानिकों के द्वारा किसानों के द्वारा जवानों के द्वारा सब के द्वारा हो रहा ह विशेशकर युवापिडी में हम देखते हैं किश्वा के गवरों की भावना बढ़ रही है अपने देश के भविश्य के लिए बहुत अच्छे लक्षन है और ये चलते रहेंगे ऐसा नहीं है कि ये किसी तातकालिक समय के वैशिष्टी के नाते खड़े ये करवट बदली ह भारत के समाज में और समाज आगे बढ़ेगा देश को आगे ले जाएगा इसका पूर्ण विश्वास है परन्तु जीवन का मार्ग कभी निश्कन तक नहीं होता और इसलिए कुछ चुनोतिया भी सामने है विजयादस्मी के भाशन में इन दोनों बातों की चर्चा होती है परन्तु चुकि देश की आगे कुछ चलती रहेगी विश्वास है उस तरब देश ने रुक कर लिया है और देश आगे भी बढ़ेगा उसकी चर्चा इस भाशन में आज मैं कम करने वाला हूं एक चुनोतिया इसी ध्यान में आती है जिसका विचार हम सब को करना चाहिए क क्योंकि वो केवल हमारे सामने संग के सामने चुनोती नहीं है केवल हिंदू समाज के सामने नहीं है केवल भारत वर्षक के भी सामने नहीं है पूरे दुनिया में वो चुनोती उठ रही है उसको हमको समझना होगा क्योंकि बहुत माया भी धारन करके वह चुनोती आगे च जिनके नीच स्वार्थ मार खाते हैं भारत के प्रमुखत्व के कारण वो अपक्सा तो यही है कि उनका विरोध होगा तरह तरह की चाले वो चलेंगे भारत को दबाने का एक विशिष्ट मर्यादा के अंदर ही बढ़ने देने का प्रयास करेंगे वैसा हो भी रहा है क्योंकि आखिर अभी तक भारत छोड़कर बाकी विश्वने अपने स्वार्थ की बली देकर भी दुनिया को बढ़ा करने का मार्ग पकड़ा नहीं है हम यह करते हैं आज भी कर रहे हैं सब को मदद करते हैं हमारी सत्रुता करने वालों को भी आवश्यक्ता में मदद करने वाले हम ह है शांती रहे इसलिए अपने हीतों का बलिदान भी हमने कई बार किया है और करते हैं ऐसा सबहों दुनिया में नहीं है और इसलिए भारत आगे बढ़ रहा है या कोई भी देश आगे बढ़ रहा है कल चल के हमारा स्पर्दक बनेगा ऐसा डर जिनको लगता है वो उस देश म अपनी सुरक्षा को धक्का नहीं लगना चाहिए और इसलिए दूसरे देशों में कही प्रकार के उत्पात खड़े करना जनतांत्रिक तरीके से वहां कोई सरकार चुमके कारोबार कर रही उसको नीचे लाना ऐसा दुनिया में चलते रहता है कि दुनिया के रीती लगवग बन गई है जो नहीं बननी चाहिए लेकिन है अब हमारे पडोस में ही बंगलादेश में क्या हुआ उसके कुछ तात्कालिक कारण और पहलू है यह बाट ठीक है लेकिन इतना बड़ा उत्पात तो उससे नहीं होता वो कारण उनकी चर्चा जिनका विश्य हो करें परंतु दो बाते जहन में आती है पहली बात है कि उस उत्पात के कारण वहां के हिंदू समाज पर जो अत्याचार बार बार होते हैं उस परंपरा को फिर से दोराया गया पहली बार वहां का हिंदू संगटी थोकर अपने बचाओं में रास्ते पर आया इसलिए कुछ बचाओं हो परंतु कहीं कोई गड़बड हो दुर्बलों पर अपना गुस्ता निकालने की जो कट्टरपन की प्रवृत्ती है वो प्रवृत्ती जब तक वहां विद्यमान है तब तक वहां की हिंदू क्या वहां के सभी अलपसंख्यक उनके सर पे खत्र की टलवार लटकी रहेंगी उ विश्वभर के हिंदूों के भारत के सरकार की साहयता उनको मिले ये उनकी आवश्यक्ता है परूंतु इससे ये ध्यान में आता है और ये ध्यान में आना चाहिए हिंदू समाज के भी ध्यान में आना चाहिए कि दुर्बल रहना अपराध है हम अगर दुर्बल है प्रेप्त है और इसलिए जहां कहीं भी हम है वहां संगटित रहना सशक्त रहना लुकिन दूसरी बात है हमारे सब के ढारे अब वहां चर्चा यह इसी चलती है बंगलादेश में कि भारत से हमको खत्रा है और भारत से खत्रा है इसलिए पाकिस्तान को साथ लेना चाहिए वही हमारा प्रामानिक मित्र है और दोनों मिलके क्योंकि उनके पास नुक्लियर वेपन से हम भारत को रोक सकते हैं जिस बंगल बंगलादेश के साथ भारत ने अब तक कोई वहरभाव रखा नहीं आगे भी नहीं रखेंगे उस बंगलादेश में यह चर्चाय हो रही है यह चर्चाय कौन करा रहा है ऐसे वरन नैरेशन्स वहां पर चले यह किन-किन देशों की हित की बात है यह तो देखने वाले सोच कुछने वाले समझते नाम लेनी के आवश्यक्ता नहीं हमारे देश में भी ऐसा हो यह च्छा है क्योंकि भारत बड़ा बनेगा तो सब स्वार्था के दुकान तो बंद हो जाएंगे और यह बारत का इसा मार्थान नह पने ऐसे उत्योग चल रहे है कि डीप स्टेट वोग अपने आहें बहुत पहले से हैं क्योंकि किवल भारत नहीं सभी साउस्कृतिक परंपरा के विरुद्ध यह विचार जाता है कि परंपरा से दुनिया में कही भी कोई भी समाज जीवन में जो मंगल है भद्र है ऐसा मानता है उसको ध्वस्त करना यह इनके कार्या प्रणाल का अंग है और यह करने के लिए पहले पहला सुत्र उनको होता है इन्वेड़ इन्स इंस्ट्रूशन संस्थाओं को कब्जे में लोग शिक्षा संस्थान है विद्यापीट है शिक्षा व्यवस्था है माध्यम है बहुत धीव जगत है इन सब पर अपनी पकड़ कायम करके उनके द्वारा समाज में विचारों की विकृती का प्रसार करना विचारों को बिगटना अपनी परंपरा के प्रती अपने स्वत्व के प्रती अश्रद्धा से उत्पन करना हम ही अपने लोगों को गाली दे हम ही अपने बातों को तुछ माने उनकी लज्जा करे इस प्रक जबरदस्थी विविधता आरोपित करके हम अलग है हम हिए इसलिए नहीं है हमारी सवेशिण डेना इतना अबला समाज है छोटी मोटी समस्याही सबकी रहती बड़ी समस्याह decel समाज के स्थीति में सब कुछ ठीक ही रहता ऐसा नहीं सुधारने का भी बहुत कुछ होता है तो कई अन्याई चलते रहने वाले रहते इन सबको लेकर एक असंतोष उत्पन्न करना शंगर्च उत्पन्न करना टक्राओं की स्थिति उत्पन्न करना लोगों को उग्र बनाना व इस से उस देश पर बाहर से वर्चस्व चलाना आसान होता है पहले जैसा आपस में उद्ध करना आसान नहीं है अब युद्ध इस प्रकार से होता है इसको मंत्र विपलव कहते हैं अपने परंपरा में ऐसा मंत्र विपलव चल रहा है और ऐसी भ्रहम की स्थिति में उनको देश के अंदर भी कभी वा साथ ही मिल जाते जाने अन जाने अ प्रजात अंत्रिक देश है अपना अनिक दल रहेंगे उंकि पर्दा चलेगी प्रजात पंदर की पध़ती है लिकिन समाज में ये अलगाओ टक्राओ देश की एकता एकात्मता देश के वह भुसंपवन होने के प्रयास से बड़े बन गए अथ्वा दलों के स्वार्थ समाज की सद्भावना और आश्टर की एकात्मता को गोण बना कर चलाए गए तो फिर किसी एक का पक्षा लेके उनके पीछे खड़ा रहे ना खुद मैदान में नहीं आना हूं अल्टरनेट पॉलिटिक्स ऐसा कहते हैं परियाई राजनी उसके आड़ में अपना ये अजेंडा और ये पध्धतियां चलाती है और यह मैं कोई कॉंस्पिरसी थेरी नहीं बता रहा हूं पुस्तक है निकल रही है पाश्चात्य देशों स पे वहां की परिस्थिति के बारे में पाश्चात्य जगत के अनेक प्रगत देशों में इस मंत्र विपलों के परिणाम स्वरुक जीवन की स्थिर्ता शांति और मांगल्य संकट में पड़ा हुआ उनको अनुब होता है हमको भी देखाई देता है भारत के चारों और विश समय पर हमको जागना है हमारा देश साउस्कृतिक एकात्मता के अधिश्थान पर खड़ा है अंडरलाइंड कल्चरल यूनिटी ऐसा हमारे समिदान निर्माताओं ने भी अन्यत्र भाशनों में कहा है और नाइतिक विचारों का अध्यात्म के सत्य का एक बलशाली अधिश्थान हमारे समाज की स्थिर्था को आपस के संबंदों को व्यक्तिगत और राट्रिय वेवार को मिला है इन आधारों को नश्ट करने के कुप्रयासों को समय के पूर्व हमको रोकना पड़ेगा उसके लिए समाज को प्रयास करने पड़ेंगे एक ऐसा रैष्ट्रिय नेरेटिव चलाना पड़ेगा उसके लिए योजना बनानी पड़ेगी कानुन समिधान के मरियादा में रहते हुए अपने सावस्कृतिक अधिश्ठान पर पक्का रहते हुए हमको इसकी योजना बनानी पड़ेगी क्योंकि समाज को सुरक्षित रख पुष्ट करता है और वह बल्वान होती है तो वह भी सांसकारों के क्षरण का कारण बनती है और हम देख रहे हैं कि भारत वर्ष में इस प्रकार का मनवचन कर्मों पर कुप प्रभाव निर्मान हो रहा है क्योंकि आप कोई बात चिपी रहती नहीं मीडिया सरुत्र पहु है कि घर में क्या देखना नहीं देखना इस प्रकार का विवेक नहीं मिल रहा है कि ऐसी स्थिती में घर परिवारों में यह नियंत्रन स्थापित करना और अपनी विधी व्यवस्था में भी इसके व्यवस्था के लिए कोई इसके नियंत्रन के लिए कानुन बनना इसकी आ ये विवेक नों होने के कारण कई जग नहीं पिढ़ी नशीली नशीली दवाओं की आदतों में खोकली होती चली जा रही है कहीं पर दिखता है कहीं पर नहीं दिखता है कहीं कहीं पर ऐसा भी हो गया है कि कोई नशिली दवा जो नहीं लेता उसको पिछड़ा माना जाता है इस प्रकार का वाता अरण भी उत्पन्न हो रहा है और हम देखते हैं कि हमारे जैश की परंपरा क्या हमारे जैश कैसा है एक अपदी के बस्तर को हाथ लगा माभारत हो गया एक सिता का हरण हो गया रामायन हो गया यहां पर कैसी घटनाए घट रही है अब कलकता में जो हुआ अरजीकर अस्पताल में लज्जा जनक घटना है हम सब को कलंकित करने वाली घटना और यह एक नहीं है घटना होती है उसका करना जैसे वहां खड़े हो गए समाज के सब लोग डक्टर लोगों के साथ घटना होने ही नहीं देना इसलिए चौकरना रहना चाहिए शुरक्षा देनी चाहिए परन्तु होने के बाद भी वहां जिस प्रकार से तलंटाल का प्रयास हुआ अप्रादियों को सवरक्षन द सब्सक्राइली है उसके साथ अप्राध और राजनीती का जो गटबंदन हो गया है उसके परिणाम है हमारी साउस्कृतिक देने यह दृष्टी जो कहती है मात्रवत प्रदारेश पराइस्त्री माता समान है जिन से प्रबोधन प्राप्त होता है परिवार में अपने सब्सकार हुआ अपेक्षा यह उपेक्षा हो गई तो फिर वह मंगा पड़ेगा और इसलिए वहां पर इसका भान रहे और मुल्यों का परबोधन हो इसके लिए हमको व्यवस्था करनी पड़ेगी यह जो परिस्थिती सारी चल रही है उसमें हम देखते हैं कि सारे खत्रे संसकार भ्रटता के कारण और आपस में अलगाओं के हवाब अती है उसमें बही जाने के कारण देश में सर्वत्र है आप दिखी सीमा से लगे पंजाब है जमु कश्मिर है लद्दाख है समुद्री सीमा पर केरल है तमिल नाडु है और बिहार से मनिपूर तक पूरा पुर कटरपन को उक्षाप कर उपद्रो किये जाते हैं ये भी परिश्थिति यह बहुत सारे असंधोष के कारण इतने बड़े समाज में हो सकते हैं ट्राफिक जाम हो गया तो वह असंधोष का कारण बनता है असंधोष को व्यक्ता करने के रास्ते भी हमारे समिधाने बताए प को ताक पर रखकर कानुन समिधान को छोड़ते हुए कहीं किसी ने कुछ किया पुरे समाज को जिम्मेबार मान कर यह जो उपद्रव होते हैं इसको असंतोस के जग गुंडागर्दी करना ज्यादा अच्छा है कि गुंडागर्दी होती है और कहीं कहीं यह हो जाती है समाज क कट्रसुभाओं के कारण कि अत्थव्य कहीं इसको कराए जाता एक अभी कभी समाज करता में उपद्रव करने वाले आके कर्के चले जाते हैं पुझ्य बबबाबसाब आमकर शाभ ने मैं इसी के मिर्ति हम अब यह इशारा हमको मिल चुका है हम लेकिन ऐसा करते हैं अभी गनेश तुस्थों के पत्थ्राव विसरजन के जुलूसों पर हुआ क्यों हुआ कोई कारण नहीं था ऐसी बातों का नियंत्रन त्वरित करना प्रशासन का काम है कि करते हैं कि तोड़ी डिलाई भी दिखती ह परंतु प्रशासन आते तक तो समाज को भुगतना पड़ता है तो इसलिए समाज को तैयार रहना चाहिए सावधान रहना चाहिए तैयार रहना चाहिए गुंडागर्दी में चलने देने हैं गुंडागर्दी को किसी का सैंक्शन नहीं है और गुंडागर्दी किसी की भी हो उक्षम्य नहीं है अपना और अपनों का प्राण और चीज वस्तु इसके रक्षा करना यह अपना अधिकार है मुलबूत अधिकार है बाते प्रशासन को पुलिस को करनी है उनको ही करनी देनी चाहिए लुनके उनके आते तक अपने प्राण को बचाना अपनों के प्राण और इसलिए के लड़ाने के लिए कर रहा हूं दराने के लिए भी नइकर रजाना अच्छी बाते विसुट रहा हूं परिस्थिति है और इसलिए क्योंकि अव सब कि है अपना देश हैकात्म हो सारे वह स अपना देश बड़ा बने सबकी इच्छा है सबका करता वे अभी है और इसलिए समाज की एक विशिष्ट प्रकार की स्थिती चाहिए विशिष्ट दिशा में प्रयासों की अवश्रक्ता रहती है समाज स्वयम जगता है अपना पुर्शार्त करता है तब महापुरुष संगटन संस्थाय प्रशाशन prince Shaasan यह सब साहायकारियnya होते है समाज की स्वश्ध स्थितितें सारे उपद्राव टल जाते जैसे युमिनिटी कम होने के बाद रोग आते हैं स्वस्था अवस्था शरीर की ढलती है बीमारिया बाद में घेरती है और बीमारिया भी स्वस्थादा को नट करती है और इसलिए यह स्वस्था अवस्था समाज की सशक्त अवस्था याने समाज की संगटित अवस्था है सम किसकी देनी यग्ण में चर्चा हुई कहते हैं क्या गोड़े की नहीं वो तो लात मारेगा हाथी नहीं बहुत बड़ा है शेर नहीं बाबा वो तो बिल्कुल नहीं पिर किसको तो बकरे को काटो कुछ नहीं कर सकते हैं देवो दुर्बलग आतका और इसलिए इस स्वस्थता करने के लिए संपूर्ण समाज में कुछ विशय हम शताबदी वर्ष के पश्चात ले जाएंगे अभी सुवा साल शुरू हुआ है वो पूरा अगो 1925 में उसके बाद साल भर शताबदी वर्ष का कुछ चलेगा उसके बाद समाज में हम विशय लेने जाने वाले हैं समाज के स्वस्थ स्थिति की पहली शर्त है सामाजिक समरस्ता और सद्भावना इसके बिना संगटन संभव नहीं और इसलिए इन बातों को ले जाना है लेकिन ये बात ले जानी है निकारिकम ले जाने से नहीं होता कुछ प्रतिकात में कारिकम कर लिए तो समरस्ता सद्भावना नहीं आती है व्यक्तिकत स्थर पर पारिवागी स्थर पर काम करना पड़ता है समाज के सभी वर्गों में व्यक्तियों की और कुटुम्बों की मित्रता होनी चाहिए मैं जितने दारे में गुमता हूं काम करता हूं वहां के सब प्रकार के रहने वालों में मेरे मित्र होने चाहिए मेरे परिवार के मित्र कुटुम्ब वहां सब प्रकार के रहने वालों में होने चाहिए बाशा विविद है पंत्रसंप्रदाय विविद है खान पान रितिद अप्रवास सब अलग-अलग होने के बात भी यह कुटूमबों की और व्यक्तियों की मित्रता यही समाज में समरस्ता लाती है प्रबोधन करने के लिए बाकी सब कामाता आचरन कर के लिए यह प्रत्यक्ष मित्रता चाहिए और जहां जहां लोगों को समझाना संभव है अपना इतका अपनी इतनी साख है वहां समझा के पर्वत्य वहार सब के होने चाहिए विशमता इतनी विचित्र हो गई कि हमने अपने संतों को देवों को सब को बाट लिया वालमी की जैनती वालमी की बस्ते में क्यों हो वालमी की रामा इंटु पूरे हिंदु समाज के लिए लिखा तो भगवान वालमी की जैनती सब मिलके मनाएं भगवान रविजास की जैनती सब मिलके मनाएं सारे परवत वार मिलके पूरा हिंदु समाज करें सबागी हो बाहर स सभागियों अंदर जाकर सभागियों यह सभागिता चाहिए और समाज के श्रद्धा गेया उप्योग के जो केंद्र होते मंदिर है पानी है समसान वो सब के लिए खुले चाहिए ऐसा वातावरण चाहिए यह हम को करना पड़ेगा इसको लेकर हम समाज में जाएंगे अपने समाज में अनेग जातिवर्गेहे उनका अपना-पना नित्रुट वह उस नित्रुतों के हाथ में संस्था अच्छी तरह होता है यह सब जाती वर्गों के जो मुखिया लोग है वह अगर नीचे खंड स्थर तक ब्लाक स्थर पर इकत्रित हैं और आपस में बताएं कि अपने जाती के उत्थान के लिए उनको समय के हिसाब से ठीक प्रकार का प्रबोधन क्या क्या खत्रे है समाज इसके बारे में जानकारी देश दुनिया में क्या चल रहा है इसकी जानकारी यह हम अपने समाज में कैसे देते हैं उनका जीवन अधिक उन्नत हो अधिक संस्कार वाला हो बहुतिक दृष्टी से सुक्य हो क्या क्या कर रहे हैं आपस में शेयर करना बताना कल्पनाय मिलती ह अन्य लोगों को प्रयास करने के लिए लिकिन इनके साथ और दो विश्यों की चर्चा करने अपने अपने जाती वर्ग के लिए हम यह सब कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है परंतु हम सब मिलकर अपने उस खंड में समाज के कौन सी एक समस्या है जो हम उठा कर अपने बल्बूते उसको ठीक कर सकते पुरे समाज की कोई समस्या हर दो महने बैठते तो दो महने में एक कोई समस्या उठा कर उसको ठीक करना सबने मिलके तह करना इसको हम हाथ और दूसरा यह तेह करना कि हम सब जाती वरके यहां रहते हम मिल रहे हैं वो हम में जो दुर्बल जाती है उसके लिए हम सब मिलकर क्या कर सकते हैं co A&cGH better में मैं था किता भब आलमी की बंदू थे उन्होंने खड़े होकर बताई अपनी समस्या हमारे बच्चों के लिए विद्धियाले नहीं है फ्रीवाट उछलता नहीं है फ्राइवेट हमको फुरा ता नहीं है बच्चे कहां पढ़ है तो वह राजपूत समाज के लोग बेटे थे खड़े हो गए उन्हें का आपकी बस्ती तो हमारी बस्ती को लगकर है का है तो हमारा स्कूल है कि बीस प्रतिशत लोगों को हम लेंगे बिना फिस के पढ़ाएंगे और काम शुरू हो गया समाज में विभिन जाती वर्गों के लोग बैठकर नियमित इन तीन विश्यों का विचार अगर करते हैं तो समाज में सद्भावना नहीं रहेगे तो क्या रहेगा और कौन उस सद्भावना को तोड़ सकेगा क्योंकि सब जानते हैं कि हम अपना भी विचार करते हैं सब का भ जाएंगे और हम आये इसकी रहा देखनी की आवज सकता नहीं जहां हो सकता है माशुरू होना चाहिए दूसरा विशेक सामने आता है जागतिक समस्या है पर्यावरने की सारी दुनिया तरस्त है एक बड़ा प्रश्ण चिन्न चिंतों के सामने सुष्टी रहेगी कि नहीं रह में भी उसका अनुभव हो रहा है हम देखते हैं हमारे यहां पर तरह तर के उत्पाद हो गए रुत्य विचित्र बन गई कि कभी भी आती और जब आती है तब फूट पड़ती है वर्षा नहीं होगी नहीं होगी तो मूह तक में छाले पड़ जाएंगे इतनी गर्भी और होगी तब छालो सइथ सबको बहा ले जाएंगे यह विचित्र की उरता रुत्वों की उत्पन्य हो गई है यह सब होता है इसका कारण क्या है इसका कारण पर्यावरण के बारे में एक अधुरी दुर्ष्टी पर चलना है अब सारी दुनिया इसको अनुभव कर रही और इ अपने देश में भी उसकी बात तो हम करते हैं परन्तु उसी दुर्ष्टी को लेकर हम भी चले दुनिया का अंधान उसरण किया और इसलिए हम देखते हमारे यहां भी उत्पाद हो रहे हमारी जमीन विक्रुत हो गई हमारा पानी अशुद्ध हो गया हमारी वनस्पतियों में केमिकल्स आ गए है उसके कारण भीमारिया बढ़ रही है रुत्व ऐसे बन गए है जंगल कट गए हरियाली नट्ट हो गई नदिया सुख गई अन्न जल वायू धरती सब विशाक्त हो गए परवट धरते हैं भूमी पढ़ती है पिछले दो वर्षों के समाज आर्जे क है तो इस विचार को बदल के हमको अपने विकास्पत को सही जो अपना परंपरागत पूर्ण विचार है जो पर्यावरण के प्रती कृतद्यता रखता है मित्रता रखता है उसके आधार पर कई प्रकारती अपनी पद्धतिया पर्यावरण को पुष्ट करने वाली देश में जमीन अभी भी दे रही उर्वर है प्रासायनिक खेती हुई 200 साल में भूमी बजड़ बन गई अब कई जगह भूमी को तीन तीन चार चार दस दस साल विश्राम देना पड़ता है उसमें तरह तरह के जविखाद डालने पड़ते तब कुरुशी योग्य बनती है कि स्थितिया हमारे जैश में भी कई के हो गया है जुआ हमको अपने विचार के आधार पर अपना विकासपत बनाना पड़ेगा और नीती उस प्रकार बनानी पड़ेगी उसका कोई परियाए नहीं परंतु इसके लिए विचार बनना चाहिए सारे देश में समान वहिचार बनानी पड़ेगी इसको करने में समय लेका तब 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 तक रुखने की आवश्यक्ता नहीं अपने घर से हम प्रारंब कर सकते हैं तीन चोटी चीजे करना है पानी बचा और पानी का संदारन करो जल संदारन करना और कम से कम उपयोग में चला नहीं प्लतु जाने नहीं द प्लास्टिक अपने यहां नहीं चलना चाहिए और तीसरी बात है पेड़ लगा घर में भी हरियाली रखो आंगन है तो बगीचा करो पेड़ सब्जी वहां उगाओ निबू का प्यों सकता है सिता प्ल का पेड़ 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 सकता है छोटी मूटी सब्जिया हो सकती ह मkraut फिलते पालग मेती असमों सकता है छोटे सांगां में भी उसकता है गमलों में और यो खेती हो सकती है जटपर भीект एिऊ सकती हर कि घर कीरी अलीं बढाव exactly और अपने गाओं की शहर की महले शेली अदूल के रियाली बनाने के लिए छोपुट कोई कोई भी व्रुक्षा मत लगाओ परंपरा से उस आवो हवा में मनुष्य जीवन को जो धारन करते हैं ऐसे व्रुक्षों का ज्ञान अपने आए वो लगाओ कई पेड़ हमने फैशन के नाते लगाए विदेशों से आयात करके लगाए अब उनको काटने की आग्या सरकार दे रही है क्योंकि उसके कारण मदनपली गया था कुछ पेड़ लगे थे पेड़ काटने को कहा है सरकार ने क्यों कहा है वाई अच्छे तो बगने पेड़े इस पर पंची नहीं बैठता और इसकी हवा में आने वाले को विकार होते हैं व वुर्ख्षार ओपन करना यह करते हैं तो नीतिकत प्रट्णों के संबंध में हल करने में जो समय लगेगा भी लंब होगा उस बीच नुकसान तो कम होगा या थम जाएगा यह हमको करना चाहिए तीसरी बात दूसरी बात आती है संसकार संसकार ख्षरण की चर्चा आपने एक अपना घर है घर में सांस्कृतिक मुल्यों का प्रशिक्षण होता है घर के वातावरंस है घर के लोगों के आचरंस है कि यह जो कहा मैंने मात्रुवत परदारेश्यू परद्रवेश्यू लोष्टवत आत्मवत सर्वभूतेश्यू कि आज कि यह वा बिल्कुल उल्टी चलते हैं तुम ही सब कुछ हो इंडिविज्यूलिजम यहां कहते हैं आत्मवत सर्वभूतेश्यू कि मेरे जैसे सब लोग है जिससे मुझे खराब लगता है दुसरों के साथ नहीं करूंगा पैसा शॉर्टकट से नहीं लूंगा पसी नहीं का कमाऊंगा वहीं खाऊंगा दूसरों का पैसा मिट्टी का डेला है मेरे लिए परद्रवेश लोट्थवत और मात्रुवत परजारेश्यू यह प्रशिक्षन कहां होता है सबसे पहले अपने घर में होता है बचपन से होता है घर का वातावरन वैसा करना घर के सब लोगों को वैसा व्यवार रखना चाहिए अपने कुटुम में इसकी चर्चा करते रहनी चाहिए वैसा वातावरन बनाना चाहिए शिक्षानीती में यह आना चाहिए नई शिक्षानीती में इसका प्रयास टल रहा है परन्तु वो जो काले स्कूल में शिक्षा मिलती है याने प्रबोधन होता है भाषन होता है पढ़ना होता है सुनना होता है केवल उससे नहीं होता देखना भी होता है शिक्षा में जो पढ़ाया जा रहा है उसका मुर्तिमन्त उधारण शिक्षक प्राध्यापक होने चाहिए वहां से प्रारंब करना पड़ेगा उनके प्रशिक्षन का कोई तरह का डुणना पड़ेगा लेकिन यह ध्यान रखना शिक्षा तो बाद में आती है आयू के तीन साल से लेकर बारा साल तक की घर के वातावरंड से और घर में होने वाले समवाद से मनो भूमी का बनती है आदमी उसी दिशा में आगे बढ़ता है इसलिए घर और ऐसे शिक्षा संस्थान उसके साथ साथ सामाजिक वातावरंड समाज में जिनको देखकर लोग चलते है यद्यदा चरेति श्रेष्ठ तत्त देवेत रोजना महाजनों यन गतस सपन्था कई उक्तिया हैं समाज के प्रमुख लोग जैसा चलते हैं वैसा सब फिल्ट्व करते वीचार करने की जहंजट में नहीं करते पड़ते उनकी उक्षमता नहीं वह समझते भी वह तो जिनको बड़ा माना जाता है जो लोक प्रीए है जो प्रभावी है वो जैसा कहेंगे करेंगे वैसा कहते करते हैं उनको यह चिंटा करनी चाहिए समाज के मन को गढ़ने वाले माध्यमों को इसकी चिंता करनी चाहिए कि हमारे करने में से समाज की धारणा करने वाले समाज में भद्रता मांगल या कायम रखने वाले मूल्यों का पोशन होना चाहिए कम से कम उसको धक्का लगे ऐसा कुछ नहीं करना चाहिए जिस प्रकार की बाते आती है ओटीटी प्लैटफॉर्म से अगरे पर बताना भी अभद्रता होगी इतना बिवत से होता है और इसलिए मैंने कहा कि इसका कानुन से भी नियंत्रण होने की आवश्चक्ता है बहुत आवश्चक्ता है जो संस्कार भ्रष्टता था एक बड़ा कारण वो भी है और इनी संस्कारों का जीवन में प्रगटी करन जब होता है तो उसका दुसरा पहलू है हमारा साम właśnie जीवन समाजिक जीवन नागरिकों का जीवन就會 precisa हम लोगों को देश में साथ में रहना है साथ में रहना है तो ठीक से चलना आना चाहिए न अभी आपने देखा यहां कीचड़ फैला था उसमें चलना संभव नहीं था चलते फिसल जाते ठेला ठेली होती है चलने का कारकर्म रद्द कर दिया क्योंकि बाजार में चलना अलग बात है वहां कोई किसी का रहता नहीं अपना अपना काम करने आता है चले जाता है तो भीड रहती है ठेला ठेली होती है सब होता है लेकिन ठीक से चलना है तो मिलके चलने का शास्त्र रहता है मिलके चलने के नियम होते हैं देशकाल परिस्थ परिवर्तन भी होता है आज दो पथा संचल होने वाले थे एक करना पड़ा एक उसमें छे कतारों में चलने वाला था सब को चार में चलना पड़ा क्योंकि वर्षा के कारण एक परिष्थिति आई ऐसे परिवर्तन होते रहते हैं लेकिन अपने समय में जो भी नियम है साथ च चाहिए कि नागरिक अनुशासन होता है कई प्रकार के कर बिल भरने पड़ते समय पर भरना चाहिए दिन दियाल जी ट्रेंड में जा रहे थे ट्रांजिस्टर बंद कर गया सामने वाले को कहा कि आपके पास ट्रांजिस्टर लगाओ मुझे वारता न्यूस सुननी है सामने वाले ने का अभी तो आपने बंद किया तो मैंने इसलिए बंद किया कि अभी इसका लाइसेंस रिन्य तो हो गया रिनू करने के बात मैं लगाऊंगा तब तक रुपया आपका दीजिए जिन्द्याल जी बड़े वेक्ति थे नेता थे भारतिये जन्सन के अध्यक्ष थे वो यह नहीं करते तो उनको कोई कुछ कहता नहीं लेकिन उन्होंने इसका ध्यान रखा गल्ती से एक बार सब्जी वाली को खोटा पैसा चला गया वापस आये कार्याले से सारा खुरदा ढूंकर खोटा पैसा वापस लिया खरा पैसा दिया खोटा पैसा नदी में फेक कर आए तो कि दूसरा को उसका उपयोग नगरे आहें कैंऊ यह आचरण यह समाज की निया मोत रहाधारी की निया मोत है कैसे चलना कि इसका पीड़ाल बत्ति सारी बाते कि इन सबका ठीक से पालण होना चाहिए शच्रत्धापूरवक पालण होना चाहिए अकशर शाह और भाव में रख कर भी और ऐसे ही अपने पूरोज द्योश को एक चलने का अपना अनुशासन है अपना सव्मिधान कि वो सब लोगों ने अपने लिए धारण किया है सव्मिधान की प्रस्तावना में पहला वाक्या है हम भारत के लोग अपने आपको इस सम्मिधान को अरपन करते हैं इस भाव के जहन में रखना वो सम्मिधान अपने देश के चलने का अनुशासन है उस अनुशासन का भी पालन होना चाहिए और इसलिए उस सम्मिधान के चार प्रकरण मिशेश महतोपुर्ण है सब को उसका प्रबोधन मिलना चाहिए सब में उसकी चर्चा होनी चाहिए एक तो सम्विधान की प्रस्ता बना है कि दूसरा सम्विधान में मार्ग दर्शक तत्व है सम्मिधान में मूलभूत करतव्य है और सम्मिधान में मूलभूत अधिकार है सामान्य लोगों को भी इसकी जानकारी मिलनी चाहिए उसके प्रबोधन की व्यवस्था होनी चाहिए घर में से स्वभाव में से हमको मिल जुलकर चलने की कला मिलती है वो मिलनी चाहिए वो पारसपारिक व्यवार का अनुशासन परसपर व्यवार में मांगल्य सद्भावना बदरता और सामाजिक व्यवार में देश भक्ति और समाज के प्रति आत्मियता के साथ कानून सम्मिधान का निर्दोश पालन ये सब मिलाके व्यक्तिगत और राष्ट्रिये चारीत्रे बनता है देश की सुरक्षा एकात्मता अखंडता वो विकास के लिए यही दो पहलू महतोपूर्ण है इनका तुर्टी विहीन और संपूर्ण होना आवश्यक है इसलिए सजगता और सात्त्य के साथ इसकी आदत करते एक एक कदम पर इसमें इस तोखट में ठीक चल रहा हो कि नहीं यह देखना चाहिए और यह आचरन सतत ऐसे होता है उसकी प्रेरणा है स्वा की प्रेरणा है स्वाधेशी हम कहते इसक्या है कि अध्यक्षी जिन वाधार पर हमारे पूरुव जोने एक सत्य को प्रापत किया कि उस सत्य के आधार पर हमारे कुछ मूल्य बने जिनको धर्म कहते हैं कि सत्य कुरुणा शुचिता तपस कि इस टोखट में जो बैठता है वो धर्म है कि धर्म भारत का स्वह है कि रिलीजन नहीं रिलीजन अनिक है कि सब रिलीजन के पीछे जो रिलीजन है कि उसके पीछे जो अध्यात्मिक्ता है रिलीजन ऑन दी टॉप अफ रिलीजन से सकते हैं कि वो धर्म वो भारत का प्राण है कि वो हमारी प्रेना है कि उसके कारण हमारा इतियास बना है उसके लिए हमारे बलीजान हुए देखिए अपना पुरा इतिहास आपको पता चलेगा कि भारत वर्ष में जो करत्रतु वह हुआ है धर्म के कारण हुआ हैं भारत वोर्ष में संगर्ष हुआ है वो भी धर्म के लिए हुआ है और उसको ध्यान में रखना उसकी पहचान को सपष्ट स्वरुप ढमें आना चाहिए हम कौन है उसके नात्य हम कहे जाते हम सब हिंडूember कि क्योंकि उस धर्म को जो शाच्वत है शनातन है सुरुष्टी के साथ अस्तितों में आया है सबको को है सबका है हमने खोजा नहीं है हमने दिया नहीं किसी को हमने पहचाना कि वल इसलिए उसको हिंदु दर्म कहते हैं जो वास्ताओं में महानों धर्म विश्वा दर्म है कि वह हमारा स्वत्व है उस स्वत्व के आधार पर चलना चोटे चोटे व्यवार भी उसके आधार पर करते हैं कि उसके गवरों के कारण स्वाभिमान उत्पन्न होता है और स्वाभिमान हंको बल देता है आगे बढ़ने का और इसलिए उस वग्याधार पर छोटे व्यवार भी करना कि जो हम अपने घर में बना सकते बाजार से नहीं लाना कि बाजार से लाना है तो इसलिए लाना कि किसी का रोजगार उस पर चलता है जो अपने देश में बन सकता है बाहर से नहीं लाना कि देश में नहीं बनता उसकी बिना काम चल सकता है चलाना कि बाहर से लाना ही है जिव लेकिन वहाँ अपनी आवश्चक्ता के अनुसार अपनी शर्टों पर हम खरी जाएंगे कि सोदा पटेगा तब लेंगे दबाव में नहीं करेंगे कि अपने घर के अंदर अपनी भाषा बोलेंगे कि घर के अंदर भाषा भूशा भजन भोजन अपना होना चाहिए ब्रह्मन करने के लिए जाते सारी दुनिया में जाईए कोई बात ने अपने देश के भी स्थान देखिए प्रेरक्ष्थान है और अपने देश्वासियों की स्थिति बताने वाले स्थान है जाईए वनों में अपने वनवासी बंदू कैसे रहते जुग्गी जोपडियों मे जाए वहां लग कैसे जी आ जाता है प्रेलक स्थानों पर जाएए किले देखिए चितोड का गड़ देखिए राइगर देखिए यह भी जाने के स्थान है भ्रहमन वैसा होना चाहिए और अपना भवन भी वैसा होना चाहिए कि यह स्वदेशी का व्यवहार है उसको आग्रह पूर्वक करना इस पांच बाते लेके स्वयम सेवक्त समाज में जाने का विचार कर रहे हैं समरस्ता सद्भावना परियावरण कुटुम्ब प्रबोधन कि स्वदेशी और नागरी का अनुशास और एक बात है जिसको हम सबने ध्यान में रखने की आवश्यक्ता है मन वचन कर्म का विवेक चाहिए राट्रिय चारीत्र का वो एक महत्वपूर्ण पहिलू है अपना देश विविधा प्रकार का है और विविधा स्थितियों में लोग है इसलिए कोई एक बात देश में ह होती है वो सबके लिए अच्छी लगेगी इसकी गारंटी नहीं है कोई कानुन बद्दा है वो सब को जचेगा नहीं बता सकते सब को खुश नहीं कर सकता काम है तो हमेशा कुछ न कुछ तकरार रहेगी और शिकायत रहेगी इसे बातों को लेकर आपस में लड़ पड़ना ठीक नहीं है हम सम्वेदन शील रहते हैं इन सब बातों के प्रती ठीक भी है लेकिन उस सम्वेदन शीलता को प्रकट करने का मार्ग संयम का होता है असंयम का नहीं होता कानून और व्यवस्था को धता बता कर अवईद्या हुंसात्मक मार्ग से उपद्रों खड़े करना किसी ने किया पूरे वर्ग को जिम्मेवार मानना यह गलत है किसी के लिए यह विहित भी नहीं है सहिष्टनुता सद्भावना भारत की परंपरा है असहिष्टनुता और दुर्भावना भारत विरोधी और मानव विरोधी दुर्गुन है इसलिए एक शोब कितना भी हो असंयम से बचना चाहिए मन, वाणी और कृती से किसी की श्रद्धा का, श्रद्धास्पत स्थान का, महापुरुष का, गरंथों का, अवतारों का, संतों का अपमान नहोँ, इसका ध्यान स्वयम के विवार में रखना चाहिए, और अन्य किसी से ऐसा हो गया, तो भी स्वयम पर नियंतरन रखकर ही च सभी होती नहीं विशंगे विश्टा करना सीखें क्योंकि सब बातों के परे सब बातों के ऊपर महत्व समाज की एकात्मता सद्भाव और सद्विभार का है यह किसी भी काल में किसी भी राष्ट्र के लिए परमसत्य है तथा मुनुष्चों के सुखी अस्तित्व तथा सहजीवन का एकमात्र उपाएं और ऐसे चलना है तो शक्ति चाहिए क्योंकि दुर्बल धर्मकावन नहीं कर सकते नायम आत्मा बलहीने न लभ्या अध्यात्मभी साधना बलहीनों को नहीं पट्टी यह सारा करना है तो दुर्बलता उनके अंदर छिपी है सशक्त समाज इसको कर सकता है जो नहीं करते वो अपने आपको कितना भी बल्वान बताते होंगे कुछ दुर्बलता उनके अंदर छिपी है और इसलिए दुनिया के भीति है सत्य भी है अपना दुनिया शक्ति देखती है उसके पीछे की उसको स्विकार करती है बलहीनों को नहीं पूछता बलवानों को विश्व पूजता जब भारत वर्ष गिन्ने लायक बल नहीं रखता था तो हमारी कितने अपमान होते थे हमारी लोगों को कैसे निकाला जाता था अब भारत वर्ष की शक्ति बढ़ गई है तो मान भी बढ़ गया है भारत वर्ष के नागरिकों की प्रतिठा भी बढ़ गई है भारत वर्ष जितना बड़ा बनेगा उतना उसकी बाते स्वीकार होगी उसकी बाते सत्य है सबके लिए है सत्भावना परिपूर्ण है परंत तो उसका स्वीकार हो है तो शक्ति संपन्न बनना पड़ेगा यह आज की जगत की रीती है इसलिए उसे की साधना दुर्बल नहीं रहना रिरिक मानसिक बउद्दिक सप्रकार का बल चाहिए संगडित समाज का बल चाहिए उसी की साधना र्षिय सोयंसे उसक्व करता हैं पर ern्तुर सक्टि को दिशा चाहिए पर दिशहीनों की शक्ति उपद्रव करती है और इसलिए राष्ट्रियस वैंसे उख संग में बलके साथ शील की साधना होती है शील संपन्न शक्ति विश्व में सद्भावना और शांति का आधार बनती है साधना ही मुक्तिकाश बढ़ रहे शक्ति ही तो शांति का आधार रहे लेकिन ये शक्ति शील संपन्न होनी चाहिए इसलिए प्रार्थन आपने सुनी अजय यांच विश्वस्य देईश शक्ति में अजय यह शक्ति जिसको कोई परास्त न कर सकते है इसा ही लेकिन तुरंत कहा सुशीलम जगत ये न नम्रम भवेत ऐसा शील चाहिए जिसके सामने आदर पुर्वक सा जगत नम्रहोग भारत में यह जो चुनोती है सारे विश्व पर जो है संपूर्ण विश्वता विश्व की व्यवस्था मांगलने नष्ट करके अपने स्वार्थी दाव की पकड़ में विश्व को रखना चाहने वाले लोग जो कर रहे हैं और अपने स्वार्था के लिए उनको साथ डेर है वो चुनोदिया उपस्थित करेंगे उसमें से हमको आगे बढ़ना है निर्भय निर्वय रहुकर इसलिए शील संपन्य विवार के साथ शक्ति साधना महत्व पूर्ण है आज का प्रवविया इसा ही है डेवों ने सबने अपने अपनी शक्तिया एकत्त प्रवित कर दी नौर आत्र जागरन किया उसके लिए उसमें से चिनमई जगदंबा प्रगट हुई और उसके प्रगट होने से असुरों का निर्दालन हो गया सज्जनों का कल्यान हो गया और विश्व का कल्यान हुआ इस विश्व मंगल साधना के मोन पुजारी के नाते संग लगा है सबको यही साधना अपने पवित्र मात्र भूम को परम वैभो संपन्न बनाने की शक्ति वसफलता प्रदान करेगी और इस साधना को देखकर दुनिया के बाकी देश भी इसी साधना उनके संदर्में उनके देश में करेंगे और साभीती कि विश्व के जीवन में अपने देश को सामर्थ संपन्न, वेवह संपन्न, बनाकर सब देश विश्व में योगदान करेंगे ये स्ठिती इसी रास्ते से आईगी ऐसी ये साधना है सुखशान्ति सद्भावना युक्त विश्व को बनाने की साधना करने वाला भारत बनाने की ये साधना है इस साधना में आप सबको मैं निमंत्रित करता हूँ और इन पंक्तियों के साथ अपने वाणी को विराम देता हूँ हिंदु भूबी का कणकण होकर शक्ती का अवतार उठे जल थल से अंबर से फिरब हिंदु की जैजे कार उठे जगजनेनी का जैजे कार उठे भारत माता की जै